गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों ठंडी बहुत ज़्यादा है, आप लोग अपना ख्याल रखें। तो दोस्तों हम आप लोग को पढ़ा रहे हैं parts of speech. Parts of speech में हमने आपको नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, इन तीनों के बारे में हमने आपको डीपली जानकारी दे दी थी। अब जो चौथा पार्ट्स आपको बचता है Verb. तो आज हम दोस्तों बताएंगे Verb होता क्या है, Verb की पहचान हम कैसे करते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए हम आप लोग को Verb के बारे में बताते हैं कि Verb यानी क्रिया होती क्या है, इसको पहचानते कैसे हैं। ठीक है, चलिए तो आज का टॉपिक है हमारा Verb. Verb यानी क्रिया, Verb यानी क्रिया। Verb कहते किसे हैं दोस्तों? जैसे देखिए कोई सेंटेंस, हम सेंटेंस के सेंटेंस का उदाहरण देखिए आपको समझाएंगे, ज़्यादा बेटर आपको समझ में आएगा। जैसे देखिए मान लीजिए वह बाजार जाता है, वह बाजार जाता है, वह बाजार क्या करता है? जाता है। अब देखिए अगर हमको इसमें क्रिया ढूंढनी है, Verb ढूंढनी है, तो Verb हम ढूंढेंगे कैसे? ठीक है, तो देखिए हम किसी भी सेंटेंस में क्या शब्द लगा देंगे, क्या शब्द लगाएंगे, क्या, क्या लगा देंगे, आपको क्रिया ऑटोमेटिक मिल जाएगी। जैसे देखिए वह बाजार जाता है, आप इसमें लगाइए, प्रश्न करिए, वह बाजार क्या करता है? जाता है। वह बाजार क्या करता है? जाता है। तो जाना आपका क्या हो गया? क्रिया हो गई, Verb हो गई। ठीक है, और एक सेंटेंस ले ले रहे हैं, मान लीजिए मैं तुमको पढ़ाता हूं, मैं तुमको पढ़ाता हूं। इसमें भी आप क्या लगा दिए, लगा दीजिए मैं तुमको क्या करता हूं, मैं तुमको क्या करता हूं, पढ़ाता हूं। तो पढ़ाना आपका क्या हो गया? Verb यानी क्रिया। तो किसी भी सेंटेंस में दोस्तों यदि आप क्या शब्द लगा देते हैं तो आपको क्रिया आराम से पता चल जाएगी कि इसमें क्रिया क्या है, Verb क्या है। अच्छा, अब थोड़ा सा बात आती है कि क्रिया होती क्या है। ठीक है, अब हम आप लोग को बताएंगे कि क्रिया होती क्या है। इसको मैं थोड़ा सा रफ कर दे रहा हूं। अब जैसे क्रिया होती क्या है, क्या चीज क्रिया होती क्या है, तो आप सिंपली डेफिनेशन आप समझ सकते हैं, work is done by subject is called verb. कर्ता द्वारा किया गया कार्य ही क्रिया कहलाता है। Work is done by subject is called verb. कर्ता द्वारा किया गया कार्य क्रिया कहलाता है। इसको हम लिख दे रहे हैं, सॉरी दोस्तों, work is done by subject, work is done by subject is called verb. ठीक है ना, work is done by subject is called verb. कर्ता द्वारा किया गया कार्य क्रिया कहलाती है। ये भी लिख सकते हैं आप, हिंदी लिख दे रहा हूं, कर्ता द्वारा किया गया कार्य ही क्रिया कहलाती है। ठीक है दोस्तों, कर्ता द्वारा मतलब कोई भी व्यक्ति, चाहे राम हो, श्याम हो, ही है, सी है, दे है, वी है, कुछ भी हो, जो भी आपका सब्जेक्ट रहेगा उस सब्जेक्ट द्वारा जो कार्य किया जाएगा वही आपका क्रिया कहलाएगा। अब जैसे देखिए, राम इलाहाबाद, इलाहाबाद जाता है, राम इलाहाबाद जाता है, तो सब्जेक्ट इसमें कौन है? राम। अच्छा, क्या काम करता है? जाने का काम करता है ना, क्या करता है? जाता है। तो जाना शब्द आपका क्या हो गया? क्रिया। ये जो काम करता है, मैंने बताया ना, कर्ता द्वारा किया गया कार्य ही क्रिया कहलाती है। तो राम क्या करता है? जाने का कार्य करता है, तो जाना आपका क्रिया हो गई। और देख ले रहे हैं, पापा हमको प्यार करते हैं, पापा हमको प्यार करते हैं। अब देखिए सब्जेक्ट क्या हो गया? पापा। अब पापा करते क्या हमको? प्यार। क्या काम करते हैं? प्यार करने का। तो प्यार करना शब्द आपका क्या हो गया? क्रिया हो गया। ठीक है ना दोस्तों। तो सिंपली ये हमने डेफिनेशन आपको लिख दिया, आप इसको स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं और आप किसी भी सेंटेंस में क्या लगा देंगे आपको क्रिया ऑटोमेटिक मिल जाएगी। तो दोस्तों I think आपको समझ में आया होगा। दोस्तों मैं मेरे चैनल को ग्रो करने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.